भाजपा और भाजपा के कई बड़े नेता हुए कांग्रेस में शामिल। बताते कि मध्य प्रदेश का यह चुनावी साल नवंबर दिसंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले दल बदल का खेल जारी है। कहीं भाजपा कांग्रेस को झटका दे रही है तो कहीं कांग्रेस भाजपा को झटका दे रही है। इसी कड़ी में कांग्रेस ने केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के गढ़ में भाजपा और भाजपा को बड़ा झटका दिया है। ग्वालियर में कई नेता और कार्यकर्ताओं हैं जो इन सभी नेताओं और कार्यकर्ताओं को पी सी सी चीफ कमलनाथ ने भोपाल में पार्टी की सदस्यता दिलाई। इस दौरान पूर्व कृषि मंत्री सचिन पायलट भी मौजूद रहे। जिस तरीके से वहां पे पी सी सी चीफ कमलनाथ सभी को सदस्यता दिलाई, वहां पे जय जयकार सभी लगाने लगे और नारे शोर शराबे में देखने को मिला। बता दें कि भाजपा छोड़ने वाले में ग्वालियर नगर निगम में कई बड़े पार्षद रहे। सिंधिया समर्थक भाजपा नेता राहुल राय और मंजुल राय का नाम शामिल है। भाजपा में सेंधामारी में ग्वालियर विधानसभा चुनाव में कांग्रेस प्रत्याशी सुनील शर्मा भी मौजूद रहे। देखने को मिला कि जिस तरीके से कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण सभी लोग कर रहे थे तो वहां बहुत ज़्यादा कांग्रेस को सपोर्ट किया जा रहा था। यहाँ तक कि भाजपा वाले भी कांग्रेस को बड़ी अच्छा से सपोर्ट में आए और उनको सदस्यता भी मिली। भाजपा के नेता भी खूब आनंद के साथ ज्वाइन किया। तो इसको लेकर आपके मन में क्या सवाल है नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए तो कर सकते हैं।